Assalamoalikum मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। मैं हूं HAFSA FARID और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel HAFSA FARID COOKING। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। आज की recipe हमेशा की तरह बहुत ही मज़े की और यूनिक होने जा रही है। आज हम बनाएंगे dahi bhalle। Punjab की मशहूर dahi bhalle की आज recipe जो मैं आपको बताऊंगी, यकीन जाने आपने ये recipe पहले कभी नहीं देखी होगी। बहुत ही सिंपल है और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगी और वो इंग्रेडिएंट्स ऐड करूंगी जो आपके किचन में मौजूद हैं। साथ ही साथ जो लोग डाइट कर रहे हैं उनके लिए तो ये recipe बहुत ही मज़े की है, क्योंकि इसके अंदर कोलेस्ट्रॉल और फैट बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आपने मेरी इस recipe को एंड तक वॉच करना है, कोई पॉइंट स्किप नहीं करना, ताकि आपकी recipe बिल्कुल वैसी ही बने जैसे मेरी बनी है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम एक प्यारा सा बाउल लेंगे और उसके अंदर ऐड करेंगे एक पाव भरकर बेसन। बेसन आपने अच्छे से छान लेना है। फिर हम ऐड करेंगे दो चुटकी Baking soda। Baking soda के जो फ़वाइद हैं मैं आपको आगे चलकर बताऊंगी। साथ ही ऐड कर देंगे एक चम्मच भरकर नमक। चलें जी, अब बीच में ऐड करेंगे हाफ चम्मच चिली फ्लेक्स। ये तमाम इंग्रेडिएंट जो हैं ये फ्लेवर इन्हेंस करने के लिए हम डाल रहे हैं। तो देखिए चिली फ्लेक्स ऐड कर दिया है। अब साथ ही हम बीच में ऐड करेंगे वन फोर टीस्पून ज़ीरा
और साथ ही वन फोर टीस्पून काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। अब एक चम्मच भरकर धनिया ऐड करेंगे, साबुत धनिया जिसे मैंने हैंड से क्रश कर लिया है। अब हम स्पून या बीटर की मदद से मिक्स करेंगे। चलें जी, मिक्स करने के बाद हम पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले मैं हाफ़ कप पानी ऐड कर रही हूँ। साथ साथ आपने बीटर जो है वो हिलाते जाना है। तो देखिए यहाँ पे अभी ये थिक है, तो मैं थोड़ा पानी और ऐड करूँगी।
अमेज़ा ना ही ज़्यादा थिक हो और ना ही ज़्यादा थिन हो, तो ये आप कंसिस्टेंसी चेक कर लें। चलें जी, अब हम एक पैन लेंगे और उसके अंदर हम ऑयल डालेंगे। हल्का गर्म होने पर हम अमेज़ा डालेंगे। तो आपने वन टीस्पून इस तरीके से डालते जाना है। अब आपने जो dahi bhalle हैं ना वो आपने लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करने हैं, क्योंकि अमेज़े के अंदर बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है और वो अगर आप हाई फ्लेम पर कुक करेंगे तो मॉइस्चर हो वो ख़त्म नहीं होगा अंदर से। तो देखिए इस तरीके से आपने तकरीबन पाँच मिनट बाद आपने साइड चेंज करनी है। और देखिए जो हमने बीच में मीठा सोडा ऐड किया है ना, उसकी वजह से ये इनका जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज़ हुआ है। तो ये आप देख सकते हैं। तकरीबन आपको अलेवन मिनट लगेंगे कुक करने में, तो टेंशन आपने नहीं लेनी और लो टू मीडियम फ्लेम पर आपने आहिस्ता से कुक करते जाना है। तो देखिए इलेवन मिनट हो चुके हैं। अब हम स्ट्रेनर की मदद से निकाल लेते हैं। साथ ही यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है और उसके अंदर पानी डाला है। उस बाउल में हम ये डाल देंगे। चलें जी, अब सेकंड बैच भी है, रेडी हो रहा है। सेम टू सेम आपने वही प्रोसीजर यहाँ पे भी रिपीट करना है। देखें बिल्कुल इस तरीके से बबल्स बनना शुरू हो चुके हैं।
और लो टू मीडियम फ्लेम पर आपने कुक करना है ताकि जो मॉइस्चर है वो अच्छी तरीके से रिमूव हो जाए। जब हम स्टोर करेंगे तो इनकी जो शेल्फ़ लाइफ है वो भी इंक्रीज़ होगी। अगर मॉइस्चर इनके अंदर होगा तो जब स्टोर करेंगे तो वो जल्दी ख़राब हो जाएंगे। तो तकरीबन आप वन मंथ स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखें ग्यारह मिनट हो चुके हैं। अब हम स्ट्रेनर की मदद से निकाल लेते हैं और आप देख लें कलर माशाल्लाह कितने मज़े के लग रहे हैं, ऊपर से क्रिस्पी भी लग रहे हैं। चलें जी, अब हम निकाल लेते हैं स्ट्रेनर की मदद से। साथ ही साथ आप सबसे गुजारिश है कि जो मेरे channel पर न्यू है वो मेरे channel को सब्सक्राइब कर दें। तो देखिए यहाँ पर मैंने पानी के अंदर डाल दिए हैं। तो तकरीबन हम 10 मिनट के लिए डाल कर रख देंगे। 10 मिनट के लिए हम स्टे देंगे। चलें जी, अब देखिए दूसरी तरफ यहाँ पर मेरे पास वन के जी दही है। अब दही का टेस्ट इन्हेंस करने के लिए बीच में ऐड कर देंगे वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर। साथ ही बीच में ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक। चलिए जी, नमक ऐड कर देते हैं। अगर आपको लगे कि जो दही है वो सोर टेस्ट दे रही है तो आप बीच में शुगर भी ऐड कर सकते हैं। देखिए टेन मिनट हो चुके हैं। अब हमने दही भल्लों से पानी निकालना है जाकि उनका जो तमाम मॉइस्चर है वो निकल जाए। तो देखिए इस तरीके से हम पुश करेंगे, एहतियात से आपने पुश करना है, इनकी जो शेप है वो ख़राब ना हो। और आप ये बीच में से पानी निकाल लेंगे। अच्छा, पानी मैं क्यों निकाल रही हूँ मैं आपको आगे चलकर बताऊँगी। तो देखें आप, तमाम dahi bhalle जो हैं वो हम इस तरीके से निकाल लेंगे। इनका जो वाटर है आपने रिमूव कर देना है। इस पॉइंट पर आकर एक प्यारा सा कमेंट और प्यारा सा लाइक तो बनता है ना। चलें जी, अब साथ ही आपने दही की लाई लगानी है। आपने तकरीबन हाफ दही बीच में ऐड करनी है और हाफ दही जो है वो आपने एक दफ़ा साइड पे रख देनी है। चलें जी, अब हम इसके ऊपर एक दफ़ा फिर dahi bhalle की जो है वो लेयर लगाएंगे। इस तरीके से आपने डालना है। और देखिए माशाल्लाह से कितने मज़े की लुक दे रही है। अभी इनके अंदर बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट अभी ऐड करूँगी मैं। तो देखिए आपने dahi bhalle इस तरीके से सारे डाल देने हैं। अब हम दोबारा से दही ऐड करेंगे बीच में। तो देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर दे रहा है ना। तो देखें जो हमने दही भल्लों से पानी निकाला है ना, उसके अंदर बहुत ज़्यादा फैट और ऑयल था जो निकल चुका है। चलें जी, अब यहाँ पर आती है हमारी प्रेजेंटेशन की। तो यहाँ पर सबसे पहले हम केचप ऐड करेंगे और साथ ही बीच में ऐड कर देंगे धनिया चटनी। चटनी की recipe मेरे channel पर मौजूद है, आप देख लीजिएगा कि चटनी घर में कैसे बनाते हैं। तो देखें कितना झटपट पंजाबी dahi bhalle बनकर रेडी हो चुके हैं। तो जाइए अपने किचन में इस recipe को ट्राई करके मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपकी recipe ये कैसी बनी। कितनी मज़े की और इतनी झटपट recipe हमारी बनके रेडी हो चुकी है। और अब आप जब अपने बच्चों को या मेहमानों को सर्व करेंगे ना, तो यकीन जाने हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि वो आपकी तारीफ़ें ज़रूर करेंगे।
चलती हूँ, दुआ में याद रखिएगा। फिर मिलूँगी एक नई मज़ेदार और आसान सी डिश के साथ। तब तक HAFSA FARID को दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।